जय हिंद दोस्तों, आज 14 सितंबर केंद्रीय कर्मी, पेंशनर्स और सैनिक खबरों में सबसे पहले बात करेंगे। OPS को आरिफ महासचिव ने नकारा है, यूपीएस के फायदे गिनाए हैं। OROP थ्री विसंगति सैनिकों का अपमान डीएम को सौंपा गया है एक ज्ञापन, इस पर बात करेंगे। और सैनिकों को पुनर्वास संस्था की तरफ से 10 लाख की मंजूरी दी गई है, 10 लाख रुपए मिलेंगे, इस पर बड़ी अपडेट है। और ECHS कार्ड में डेट ऑफ बर्थ चेंज पर बड़ी अपडेट आई है, कार्ड ब्लॉक होने से पहले कर लें ये काम। OROP थ्री एरियर इस महीने नहीं, पेंशन बढ़कर आएगी, OROP थ्री लग कर आएगा, इस पर बड़ी अपडेट है। पूर्व सैनिकों को लगा झटका, 10% रिजर्वेशन खत्म हुआ है। और जेसीओ ओआर की एडम ऑफिसर की भर्ती निकली हुई है, इस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले पहली खबर पर बात करते हैं जो कि ओल्ड पेंशन स्कीम पर खबर है। मैं पुरानी पेंशन बहाली का विरोध करता हूं, आरिफ महासचिव मिश्र जी ने ये कहा है। उनका कहना है कि all India rail federation AIRF के महासचिव शिव गोपाल मिश्र ने कहा है कि हाल ही में घोषित यूपीएस एकीकृत पेंशन योजना को लेकर तमाम भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं। योजना को रेल कर्मियों के हित में बताते हुए महामंत्री ने कहा है कि 20 साल की लंबी लड़ाई के बाद रेल संगठन एश्योर्ड पेंशन बहाल करा सका है। जोड़ा कि यूपीएस में कहीं कोई कमी और भ्रांतियां न रह जाएं, इसके लिए फेडरेशन समय-समय पर दूर करने का काम कर रहा है। समय-समय पर इसके जो दिक्कतें हैं, विसंगतियां हैं, इनको दूर करने का काम करेगा। पेंशन के लिए उन्होंने कर्मियों को बधाई दी है। अब 50% एश्योर, एश्योर पेंशन आपको मिलेगी, ये उन्होंने कहा है। रेल फेडरेशन की ये मुहिम 20 साल से चल रही थी। सरकार ने ओल्ड पेंशन तो नहीं दी, लेकिन 50% पेंशन का एक इंश्योर्ड कर दिया है कि 50% पेंशन जरूर मिलेगी। अब बात कर लेते हैं, एक बड़ी अपडेट और आई है ओ OROP को लेकर और सैनिकों के साथ अभद्रता को लेकर पूर्व सैनिक समिति ने, पूर्व सैनिक संघर्ष समिति ने ज्ञापन सौंपा है डीएम को। और बता दें, ये खबर है, पूर्व सैनिक संघर्ष समिति कोट द्वार का मानना है कि सैनिकों और उनके परिवार के साथ सामाजिक द्वेष और अभद्रता की घटनाएं दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं। सैनिकों और पूर्व सैनिकों को मनोबल पर विपरीत असर पड़ रहा है। कुछ लोग सेना को पैसे कमाने का साधन मान रहे हैं, उनकी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाई जा रही है। पूर्व सैनिक संघर्ष समिति कोटद्वार के अध्यक्ष महिपाल सिंह रावत ने कहा है कि सैनिकों की सेवाएं और बलिदान, बलिदान देश की सुरक्षा के लिए अनमोल है, लेकिन आज सैनिकों को समाज से अपमानित महसूस कर रहे हैं और जगह-जगह पर ऐसी घटनाएं हो रही हैं जहां सैनिकों के साथ अभद्रता देखी जा रही है। उन्होंने डीएम को ज्ञापन सौंपा सौंपा है और कहा है, सैनिकों के साथ अग्निवीर जैसे भेदभाव होकर अब जो सैनिकों का जो सम्मान था सिविल में वो खत्म होता जा रहा है, उसके उपलक्ष्य में ये ज्ञापन सौंपा है। एक बड़ी अपडेट आई है, पूर्व सैनिकों और आश्रितों को मिलेगा 10 लाख रुपए, साथ में और भी कई सहायता राशि मिलेंगी, राजभवन से मिली मंजूरी। बता दें, पूर्व सैनिकों को जो उत्तराखंड के पूर्व सैनिक हैं उनके आश्रितों को उत्तराखंड सैनिक पुनर्वास संस्था की ओर से 10 लाख रुपए दिए जाएँगे। पूर्व में राज्य सरकार भी सैनिकों के बलिदान पर आश्रितों को 50 लाख रुपए देने की घोषणा कर चुकी है। देश में बलिदान देने वाले उत्तराखंड के सैनिकों के आश्रितों को उत्तराखंड पुनर्वास संस्था द्वारा 10 लाख रुपए दिए जाएँगे। वहीं पूर्व सैनिकों और आश्रितों को सेना, पुलिस और अर्धसैनिक के चयन में अगर पूर्व सैनिक के आश्रित हैं, सेना, पुलिस और अर्धसैनिक में अगर चयन होता है तो उनको प्रोत्साहन राशि के रूप में चालीस हजार रुपए उत्तराखंड सरकार की तरफ से दिया जाएगा। राजभवन की मंजूरी के बाद सैनिक कल्याण निदेशालय ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं और उधर पूर्व सैनिक राज्य सरकार को भी सैनिक बलिदान के आश्रितों को 50 लाख रुपए देने की भी घोषणा कर दी है। यानी कि उत्तराखंड में अगर कोई सैनिक अब शहीद होगा तो उसको उत्तराखंड सरकार की तरफ उनके आश्रितों को 50 लाख रुपए मिलेगा। सैनिक कल्याण विभाग के ब्रिगेडियर अमृतपाल सिंह सेवानिवृत्त ने कहा है कि सैनिकों को और भी कई लाभ मिलेंगे, जैसे कि मृत्यु पर पूर्व सैनिक की मृत्यु पर आश्रितों को दस हजार रुपए अनुदान के तौर पर अंतिम संस्कार के लिए ये राशि दी जाएगी। चिकित्सा इंजीनियरिंग के कोर्स करने पर पचास हजार की छात्रवृत्ति दी जाएगी। और भी कई इसमें जो दी गई है जानकारी, इसमें कहा है दसवीं और बारहवीं ग्यारहवीं के लिए छह हजार और आठ हजार रुपए बालक और बालिकाओं को दिया जाएगा। स्नातक कर रहे हैं तो आठ से दस हजार रुपए दिया जाएगा। स्नातकोत्तर कर रहे हैं तो दस हजार से बारह हजार रुपए दिया जाएगा। ये छात्रवृत्ति में परिवर्तन किया गया है उत्तराखंड की तरफ से। अब दूसरी बड़ी अपडेट है ECHS कार्ड होल्डर के लिए बड़ी अपडेट है। ECHS में अगर आपका कार्ड ब्लॉक हो गया है तो उसको सही करा सकते हैं। कार्ड में अगर आपने डिपेंडेंट का उसमें अगर डेट ऑफ बर्थ चेंज नहीं की है, आधार कार्ड में कुछ अलग डेट ऑफ बर्थ है और आपके डिपेंडेंट कार्ड में अलग है, तो आप इम्पैनल हॉस्पिटल में इलाज नहीं करा पाएँगे। उसके लिए आपको आधार और डिपेंडेंट कार्ड में एक ही डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। अगर इम्पैनल हॉस्पिटल में इलाज कराते हैं, ECHS में अगर इलाज करा रहे हैं तो हो जाएगा, लेकिन जब इम्पैनल हॉस्पिटल में जाते हैं तो पैन कार्ड, जो आधार कार्ड आपका डिपेंडेंट का है और जो ये ECHS कार्ड है, इसकी डेट ऑफ बर्थ मैच करनी चाहिए। ऐसे कई पेंशनर्स हैं जिनकी मैच नहीं कर रही है और उसकी वजह से उनके कार्ड काम नहीं कर रहे हैं, तो उनके लिए एक लेटर भी आया है, महार रेजिमेंट का है, जिसमें पब्लिकेशन किया गया है, उनके पार्ट टू आर्डर चेंज किए गए हैं।
अगर आप दो तरीका है, पार्ट टू आर्डर या तो चेंज करा लें, यानी कि अपने रिकॉर्ड में चेंज करा लें, या फिर अपने आधार कार्ड में चेंज करा सकते हैं। दोनों में से कोई एक काम कर लेंगे तो आप कहीं से भी इलाज करा सकते हैं, इंपैनल हॉस्पिटल से या ECHS से, यानी कि आधार कार्ड में या तो चेंज करा लें या अपने रिकॉर्ड में चेंज करा लें। तो ये आप देख सकते हैं पेंशनर्स का चेंज हुआ है। इसमें कार्ड ब्लॉक की समस्या थी, अब कार्ड ब्लॉक अगर हो जाता है तो उसको कार्ड ब्लॉक को सही करा सकते हैं अपने ये डॉक्यूमेंट चेंज करा के। अगर नया कार्ड बनवाना है तो पहले कार्ड को आपको ब्लॉक कराना पड़ता है। पहला कार्ड जब तक ब्लॉक नहीं होगा तब तक दूसरा नया कार्ड नहीं बनता है। तो इसके लिए ये बड़ी अपडेट है, आपको अपना पहला कार्ड ब्लॉक कराना पड़ेगा ECHS से। दूसरी बड़ी अपडेट है OROP के एरियर को लेकर। OROP 3 का एरियर इस महीने की पेंशन में नहीं आएगा, लेकिन आपकी पेंशन इस बार OROP 3 की बढ़कर आएगी, जिसको OROP 3 का बेनिफिट हुआ है। आपको मैं एक टेबल दिखा रहा हूं, टेबल के हिसाब से जो कि टेबल नंबर जो अभी जो लेटेस्ट टेबल आई है उसके आधार पर ये टेबल बनी है। ये टेबल बता रही है कि आपको कितना एरियर मिलेगा, यानी कि 15 से 16 साल सिपाही की जो पेंशन है OROP 2 में 18,807 थी, अब OROP 3 में बीस हजार तीन सौ अट्ठाईस रुपए हुई है, 1521 की बढ़ोतरी हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी बढ़ोतरी हुई है और अपनी सर्विस वाइज इसमें देख सकते हैं कितनी आपने सर्विस की है। सिपाही जो हैं, इसके बाद नायक टीएस सिपाही ACP 1 है, उनके लिए ये टेबल है, और हवलदार के लिए ACP 2 है, तो हवलदार के लिए ये है, यानी कि MACP हवलदार हो या सिपाही से हवलदार की पेंशन ले रहे हैं उनके लिए ये है। तो ये टेबल आप देख सकते हैं OROP 3 में ये बढ़ोतरी ये दी हुई है, ये बढ़ोतरी होगी, आपने सर्विस देखें और इसके बाद ये OROP में जो बढ़ोतरी हुई इससे देख सकते हैं। तो ये सिपाही से लेकर JCO तक की पूरी इसमें जानकारी दी है। ऑनरी नायब सूबेदार, नायब सूबेदार ACP जो हवलदार होते हैं उनके लिए कितनी बढ़ोतरी हुई है तो इसमें देख सकते हैं ये आपकी बढ़ोतरी हुई है, इस बढ़ोतरी को आप इधर से देख सकते हैं। ये सूबेदार रैंक, सूबेदार मेजर, ऑनरी लेफ्टिनेंट और ऑनरी कैप्टन की बढ़ोतरी है, आप इसको भी चेक कर सकते हैं। जो भी ऐसे पेंशनर्स हैं, पहले भी मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है। अब बात कर लेते हैं, एक बड़ी अपडेट आई है, पूर्व सैनिकों को 10% मिलने वाला आरक्षण महाराष्ट्र में खत्म कर दिया गया है। एक वैकेंसी में जो जानकारी मिली है, बाकी में रिजर्वेशन अभी है, लेकिन इस वैकेंसी जो कृषि सेवक परीक्षा की भर्ती निकली हुई है, इसमें पूर्व सैनिकों के लिए जो आरक्षण था वो खत्म हुआ है। अब पूर्व सैनिक की जो वैकेंसी है इसमें नहीं दिया है। इस पर एक बड़ा लेख छापा गया है जिसमें कि पूर्व सैनिकों के लिए कहा गया है कि आरक्षण इसमें नहीं दिया गया है। पूर्व सैनिक अपनी मांग उठा रहे हैं कि कृषि सेवक बनने का जो मौका था उन्होंने खो दिया है। जॉब से लेटेस्ट अपडेट है, पूर्व सैनिकों के लिए एस्ट्रो पाइप्स प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से ऑफिसर एडमिन एडमिनिस्ट्रेटर की वैकेंसी निकली हुई है। पच्चीस हजार रुपए सैलरी प्लस इसमें और भी सुविधाएं दी जाएंगी। एक्स सर्विसमैन इसके लिए 45 साल के अप्लाई कर सकते हैं। 19 सितंबर 2024 इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। अप्लाई करने के।